हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को फ्लोटिंग लाइफ चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, ये मेरा Self charging bicycle का मैंने डिज़ाइन किया हुआ ये कोर है। इसमें दस पोल है, साउथ नॉर्थ साउथ नॉर्थ ऐसे वाइंडिंग करेंगे। फ़िलहाल वाइंडिंग नहीं किया है, हो सकता है इसको यूज़ ना करके कोई और डिज़ाइन में यूज़ करे। तो ये लेफ़्ट साइड वाला मैग्नेट कोर है, टेन MAGNETS है टोटल। स्टील प्लेट के ऊपर में रखा गया है, साउथ नॉर्थ साउथ नॉर्थ करके ये सब मैंने डिज़ाइन किया है, लेकिन इसका कटिंग वगैरह वर्कशॉप में ले जाकर मैंने कराया है। तो वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखते रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, ये मोल्डिंग करने के लिए केमिकल की ज़रूरत पड़ेगा आपको। इस्तेमाल करने से पहले face mask, hand gloves, eye protection तीनों का सेफ्टी ध्यान रखना है। मेरे पास में नहीं है इसलिए मैं डायरेक्ट इस्तेमाल कर लिया। एक्चुअली ये सही नहीं है, बिल्कुल गलत है। मैं आप लोगों को ऐसा करने के लिए सलाह नहीं दूंगा। आप देख सकते हैं दोनों बोतल क्या है, एक में 75 ग्राम है, बड़ा वाला डब्बा 225 ग्राम है। दोनों डब्बा को मिलाने के बाद में 300 ग्राम होते हैं। अगर आप दोनों दवा एक साथ में मिलाकर काम करना है तो कर सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा क्वांटिटी चाहिए तो आपको वेट मशीन डिजिटल वाला लेना पड़ेगा, इससे आपको परफेक्ट केमिकल का इस्तेमाल कर सकेंगे, वरना काम ख़राब हो जाएगा, पैसा बर्बाद हो जाएगा, साथ ही साथ आपका समय भी बर्बाद हो जाएगा। मैं वन टाइम ग्लास ले रहा हूँ, यहाँ पर मार्कर पेन के द्वारा मार्किंग करेंगे मुझे कितना क्वांटिटी लेना है। एक्चुअली ये सही नहीं है, लेकिन मैं खुद एक्सपीरियंस लेकर कर रहा हूँ। यहाँ पर आप ऐसा नहीं करना चाहिए, आप डिजिटल वेट मशीन है उसके द्वारा करना चाहिए। तो मैंने बता दिया, छोटा वाला डब्बा, बड़ा वाला डब्बा। मेरे पास में और भी डब्बा है क्योंकि मैं पहले से ऑर्डर किया हुआ है ये ये क्वालिटी, ये प्रोडक्ट, इसलिए खाली डब्बा भी मेरे पास में अवेलेबल है। दोस्तों हाथ इधर उधर जा रहा है कैमरा के सामने, इसके लिए माफ़ कीजिएगा। तो दोस्तों बैकग्राउंड में थोड़ा आवाज़ ज़्यादा आ रहा है, इसके लिए सॉरी। तो छोटा वाला डब्बा जो 75 ग्राम का है इसको मैंने यहाँ पर ले लिया मार्किंग लेवल के हिसाब से। थोड़ा बहुत इधर उधर जा रहा है लिक्विड, ठीक है कोई बात नहीं। इसको मैं खाली डब्बा में डाल रहा हूँ। आप सोच रहा होगा कि यहाँ पर और भी डब्बा आ गया। मैंने पहले बताया था, मैं पहले भी परचेज़ किया है, प्रोडक्ट अच्छा लगा इसलिए मैंने दोबारा सेम प्रोडक्ट परचेज़ किया है। तो खाली डब्बा पहले का है उसमें मैंने डाल दिया। आप चाहे तो प्लास्टिक का बोतल काट के या तो वन टाइम ग्लास में डाल सकते हैं। अब मैंने डाल दिया 75 ग्राम वाला छोटा डब्बा से। अब बड़ा वाला डब्बा 225 ग्राम का है, तो मैं इसको फिर से यहाँ पर ये वो लेबल जो है तीन बार डालेंगे। समझ रहे हो ना बात को, मतलब दोनों डब्बा मिला के 300 ग्राम होता है। तो उसी हिसाब से मैंने डाला है। अगर आप छोटा वाला डब्बा को 25 ml लेते हैं तो बड़ा वाला डब्बा से आपको 75 ml ही लेना है, मतलब दोनों डब्बा मिला के 100% कंप्लीट करना है। तो मैंने बड़ा वाला डब्बा का एक बार ले लिया, अब दूसरी बार ले रहा हूँ, अब और एक बार लेना है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को कहूँगा फ्लोटिंग लाइफ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल बटन प्रेस करें और वीडियो को Like करें, कमेंट करें अपने दिल की बात। दोस्तों फ्लोटिंग लाइफ चैनल में अलग-अलग कंटेंट आएंगे, एक ही टॉपिक पे वीडियो नहीं आने वाले हैं। इसके लिए मैं आप लोगों को पहले से ही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। अगर आपका पसंद का टॉपिक है तो देख लीजिएगा, अगर आपका पसंद का टॉपिक नहीं है आने वाला वीडियो तो आप प्लीज़ अनसब्सक्राइब ना कर दे चैनल को, कभी भी आ सकता है आपका पसंद का टॉपिक, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों से रिक्वेस्ट है। हम्म, दोस्तों अभी मैंने तीन क्वांटिटी मैंने ले लिया है बड़ा वाला डब्बा का। इसको मिक्स करना पड़ेगा आपको कम से कम तीन से पाँच मिनट, ठीक है। तीन से पाँच मिनट बढ़िया से आपको कंटिन्यू हिला के रखना है। ये नहीं कि मिला दिया तो मिक्स हो जाएगा, ऐसा नहीं है। मिक्स करके एक दो बार घुमाने से नहीं होता है, आपको लगातार घुमाना है। इससे क्या होगा, केमिकल दो प्रकार का केमिकल है वो मिक्स अच्छी तरह से होने के बाद में रिएक्शन एक निकलेगा। केमिकल दोनों मिक्स होने के बाद में रिएक्शन निकलेगा। जब तक वो रिएक्शन ना निकले तो आप कोई फ़ायदा नहीं है। तो रिएक्शन आप दिखाई नहीं देगा, लेकिन केमिकल है ये रिएक्शन होते हैं। और अच्छे से आपको मिलाने के बाद में जहाँ पर आपको अप्लाई करना है उस पर डालना है। तो मैंने वीडियो को थोड़ा सा स्किप किया है। मैग्नेट का जो स्टील प्लेट है, स्टील प्लेट के ऊपर में मैंने दस मैग्नेट चिपकाया था पहले, दिखाया आपको वीडियो का शुरू में। और जो कॉपर कॉइल वाइंडिंग करने वाला है उसमें तो मैं इसको अप्लाई नहीं करने वाला हूँ, वो बाद में करेंगे। थोड़ा सा मुझे फिनिशिंग सही करना पड़ेगा। पहले मैग्नेट प्लेट है, कोर आर्मेचर, उसको आर्मेचर कहते हैं, उसको मैं ये लिक्विड डालने वाला हूँ। तो उसको मैंने साइकिल का व्हील में फिक्स कर दिया है, मैं आगे दिखाऊंगा। अभी जो मैं काट रहा हूँ ये Fiber Resin Cloth है, इसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसका भी ज़रूरत पड़ेगा। कहीं सिंटेक्स या तो छत टूटा हुआ पानी लीकेज कर रहा है तो ये बहुत काम का चीज़ है। आपका टैंकी लीक है, कोई प्लास्टर, तो ये भी आपके काम का हो सकता है। तो एक वीडियो काफ़ी सारा आपको फ़ायदा मिलेगा। तो ये मैंने काट दिया, इतना बड़ा पीस है, ठीक है, लगभग टू फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड का अंदर में इतना सा मिल जाता है। तो इसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और दोस्तों वीडियो क्या आपको अच्छा लगा वो ज़रूर बताइएगा। और ये मैंने फिक्स कर दिया है, आपको थोड़ा सा शॉर्ट में वीडियो को स्किप करके दिखा दिया। पहले भी मैंने बताया था वीडियो को थोड़ा स्किप कर दिया करके, मुझे थोड़ा सा भूल गया काम करते करते कैमरा रिकॉर्ड करना। तो व्हील मैंने साइकिल का फ्रंट व्हील का राइट साइड में इसको अप्लाई करने के लिए सोच रहा हूँ। लेफ़्ट साइड में डिस्क ब्रेक है इसलिए तो मैं थोड़ा सा शेप को स्मॉल कर देता हूँ। दोस्तों मेरा आइडिया ये है, इस व्हील में मैग्नेट प्लेट को अटैच करने के बाद में साइड में कॉपर कोयल वाइंडिंग का जो कोर है उसको नज़दीक में रखेंगे। उसके बाद में हम साइकिल को जब हिल डाउन में उतरेंगे या तो ब्रेक अप्लाई करने के बाद जो हमारा पावर कट हो जाता है उस टाइम पे ये पावर हमको जनरेट करके देंगे। तो ये आइडिया है, तो उसको देखने के लिए आप आखिरी तक वीडियो देखो और अगले आने वाला वीडियो भी देखने के लिए ज़रूर क्या करना है वो मैंने बता दिया, बार बार कह दिया, इसके लिए सॉरी। और वीडियो तो लंबा हो ही रहा है, मैं धीरे धीरे बताऊंगा, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। दोस्तों मैंने व्हील जो है, आप सोच रहा होगा कि उसमें तो स्टील प्लेट मैंने दस मैग्नेट चिपकाया है, उसको फेविक्विक या सुपर ग्लू एरल ड्राइट वगैरह एमसील वगैरह प्रयोग करके आप तीन चार होल करके नट बोल्ट कस देने से हो जाएगा। तो हो तो जाएगा, लेकिन ये एलोय व्हील है, इसमें ज़्यादा चोट पहुंचाना सही नहीं है, बहुत नाजुक है। और अगर आप इसे होल्ड करने की कोशिश करेंगे तो आपका व्हील जो है ना ब्रेक हो जाएगा, कभी भी रास्ते में धोखा दे सकता है और आपका पूरा साइकिल बर्बाद। तो ऐसे व्हील मार्केट में मिलना फ़िलहाल अभी थोड़ा सा आसान नहीं है, आने वाले समय में हो जाएगा, क्योंकि अभी तो शुरुआत ही हुआ है ई बाइक, इलेक्ट्रिक व्हीकल ये सब। तो मैंने केमिकल को फिर से मिक्स किया है, आप मिक्स करने के बाद में बार बार ना करें, जल्दी से जल्दी इस्तेमाल करके ख़त्म करें पाँच दस मिनट के अंदर में, ठीक है। नहीं तो अपने आप काम शुरू हो जाता है जमने के लिए। तो इस डब्बे के अंदर में एक छोटा सा पोस्ट दिखाया, देखा देखा होगा आपने, वो पाउडर पाउडर है, मतलब आप इसको ट्रांसपेरेंट से कलर बदलना चाहते हो तो वो पाउडर भी ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो वो डब्बे के अंदर में ये केमिकल बॉक्स भर के आया था अमेज़ोन की तरफ से, अमेज़ोन सेलर की तरफ से। तो मैंने ये स्टील प्लेट जो है मैग्नेट का बैठाने के बाद में चारों तरफ में प्लास्टिक के बोतल को काट कर एमसील से नीचे की तरफ में सील किया है, ताकि केमिकल नीचे में लीकेज ना करे। अगर लीकेज किया तो पूरा पैसा बर्बाद, मेहनत बर्बाद, टाइम बर्बाद, प्रोजेक्ट बर्बाद, सब कुछ बर्बाद ही बर्बाद है। पूरा चिपक के आपको ग्लू के तरह हाथ में बहुत बहुत ज़्यादा आपको काम करने में तकलीफ़ होगा कि बहुत स्ट्रॉन्ग ग्लू है। तो इसलिए आपको पहले परफेक्ट काम होने के बाद आप ये अप्लाई करिएगा। तो ये आपको सावधानी बहुत ज़्यादा सोच समझ कर, इसलिए मैं वीडियो में बहुत ज़्यादा लंबा बातें करना पड़ा ताकि आप मेरा वीडियो देख के आप ये चीज़ कोशिश करने का अगर आपने सोचा तो काम करने के बाद में पैसा भी बर्बाद ना हो और आपका सारा काम भी बर्बाद ना हो, इसलिए मैं सब कुछ क्लियर डिटेल से बता दिया। दोस्तों, मैं कोई ऐसा स्क्रिप्ट लिखकर कैमरा का सामने बड़ा वाला बोर्ड में टांग कर नहीं बोल रहा हूँ, मैं डायरेक्ट बोल रहा हूँ, इसलिए थोड़ा रिपीट भी हो रहा है बातें, वीडियो लंबा भी होते जा रहे हैं। तो मैंने मैग्नेट का लेवल में केमिकल को मैंने भर दिया, अब उसके ऊपर मैं Resin Cloth बैठा दिया और उसको सही से रखने के बाद में फिर बचा खुचा रेजिन जो है वो उसके ऊपर में डालेंगे। ज़्यादा मोटा हम उसके ऊपर में नहीं भरेंगे क्योंकि ज़्यादा मोटा भरने से हमारा ज़्यादा व्हील में भारी पड़ेगा और स्पेस भी कम हो जाएगा। इसको मैंने परफेक्ट मेज़रमेंट करके बहुत ज़्यादा सोच समझ कर उसको बनाया है, कितना हाइट करना चाहिए, मतलब उसका जो मोटाई है, ठीक है। तो इसके ऊपर में जो आप देख सकते हैं व्हील का बियारिंग, बियारिंग भी है, बियारिंग थोड़ा सा स्पेस अभी बचा हुआ है, लगभग 2.5 mm का लगभग इतना सा स्पेस है। उसमें अभी हमारा जो कोयल कोर है उसको भी नज़दीक में लाना है, तो स्पेस चाहिए। आप साइकिल व्हील को अटैच करने के बाद में साइड में फ्रॉक भी है, उसमें टकराना नहीं चाहिए, तो ज़्यादा स्पेस नहीं है, उसी में ही हमको पूरा काम लेना है इसके अंदर में ही। तो अब इसको केमिकल पूरा हमने हिसाब में लिया था उतना बराबर हो गया है, इसमें इतना उतना ही लग गया, दोबारा मिलाने का ज़रूरत नहीं पड़ा। मेज़रमेंट सही है हमारा क्वांटिटी। अब इसको हम एक सही जगह पे रखेंगे। इसको सूखने के लिए मुझे दो दिन कम से कम लगेगा, कभी-कभी बारह एक दिन में हो जाते हैं, मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स में। वो आप किस जगह पे अप्लाई कर रहा है उस पर डिपेंड करता है दोस्तों। अगर आप लकड़ी का होल पे अगर डाल रहे हो तो आपको बारह से चौबीस घंटे में सूख जाएंगे, क्योंकि मेरा तो मेटल है, नीचे में कोई सुराख है नहीं, तो नीचे से हवा और सोखने का कोई ऐसा रास्ता है नहीं, इसलिए ऊपर से ही हवा जा, हवा उसके साथ टकराएंगे, ऊपर से ही सूखेंगे, तो नीचे तक सूखने में उसको दो दिन से ज़्यादा लग सकता है। तो इस बात को भी ध्यान रखना, ये नहीं कहना कि आपने तो बारह घंटा बोल दिया, चौबीस घंटा बोल दिया, लेकिन हमारा तीन तीन दिन हो गया सूखा नहीं है। तो आप किस जगह पे अप्लाई कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है।
दोस्तों अभी हम इसको थोड़ा सा फिनिशिंग जो एमसील हमने प्रयोग किया है वो हटा रहे हैं, ठीक है। इस तरह में मैग्नेट लगाया है, थोड़ा सा मैं आपको दिखाता हूँ। ये।
दोस्तों ये है, अभी इसको ग्राइंडिंग करना बाकी है, फिनिशिंग देना बहुत बाकी है, क्योंकि इधर उधर जा रहा है, तेरा मेरा अंधे की तरह एक लेवल पे नहीं है। अभी काम हमारा टेन परसेंटेज सही हो गया है, अभी और बहुत समय लगेगा, धीरे धीरे करेंगे, जल्दीबाजी नहीं करेंगे, क्योंकि खुद के पास में ये सब करने के लिए एक्सेसरीज नहीं है, इसलिए वर्कशॉप में जा जाकर रिक्वेस्ट करके करना पड़ता है। तो आने वाला वीडियो देखने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस करिएगा। Thanks for watching.